इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे बेल्जियम और दोस्तों फ्रांस के होने वाले आज के first Dream11 ECC international T10 के मैच के बारे में। दोस्तों ये मैच दोपहर के तीन बजे से स्टार्ट होगा, मिस नहीं कीजिएगा, काफ़ी अच्छा मैच है। क्योंकि दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको दो तीन ऐसे प्लेयर बताने वाला हूँ जिनका दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज आपको दस से भी कम मिलेगा। लेकिन जानते हो एक दो प्लेयर तो ऐसे हैं जिनको दोस्तों आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। सबसे पहले तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात कर लेते हैं दोनों टीमों के बारे में। ये चीज़ दोस्तों आपको स्टार्टिंग में मैं बता दूँ दोस्तों इस मैच में आप किस टीम को फेवर कर सकते हो, किसके दोस्तों आप मैक्सिमम प्लेयर को अपने स्मॉल लीग टीम में ट्राई कर सकते हो, ग्रैंड लीग में दोस्तों आप कितने के रेशियो के साथ टीम बनाओगे, ये चीज़ दोस्तों आपको स्टार्टिंग में क्लियर हो जाए तो सच बता रहा हूँ दोस्तों आगे आपको वीडियो समझने में बहुत ज़्यादा हेल्प होगा। सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं बेल्जियम टीम के बारे में। तो दोस्तों जो बेल्जियम की टीम है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है दोस्तों, इनके सभी प्लेयर आपको रेगुलर इंटरवल पर टी टेन मैच खेलते हैं। और वहीं दोस्तों बात करें फ्रांस की टीम के बारे में तो देखो फ्रांस की टीम भी काफ़ी अच्छी टीम है, लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम क्या है, इनके जो 99% प्लेयर ऐसे हैं जिन्होंने दोस्तों कभी भी टी टेन मैच नहीं खेला है। और इस साल दोस्तों इन्होंने जो टी ट्वेंटी मैच भी खेला है तो देखो सभी प्लेयर का स्टैट्स उतना ज़्यादा बेटर नहीं है। आपको तीन से चार ही ऐसे प्लेयर मिलेंगे जिनको दोस्तों आप टीम में रख सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों आप क्लियर देख सकते हो कि आपको बेल्जियम को फेवर करना है। और बेल्जियम के दोस्तों आपको कोशिश करना है सात प्लेयर अपने टीम में रखने का और चार प्लेयर दोस्तों फ्रांस की टीम में। और देखो यहाँ पे आप रिस्क नहीं लेना चाहते हो, बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हो तो छः पाँच का भी कॉम्बिनेशन रख सकते हो। लेकिन मैं दोस्तों ट्राई करूंगा इस मैच में सात चार का कॉम्बिनेशन बेल्जियम को फेवर करके, ठीक ना। और साथ ही साथ दोस्तों हम लोग कुछ मैच डिटेल भी देख लेते हैं इस मैच से रिलेटेड। दोस्तों मैच डिटेल में सबसे पहले जान लेते हैं पिच के बारे में। तो दोस्तों पिच आपको बैटिंग फ्रेंडली मिलेगा। मेनली दोस्तों यहाँ पे आपको पेस बॉलर और साथ ही साथ स्पिनर को भी हेल्प मिलेगा, क्योंकि जो ये विकेट है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा यूज हो चुका है। इससे पहले दोस्तों स्पेन टी टेन का मैच हुआ था, उससे पहले दोस्तों Dream11 E C C international T ten का ग्रुप ए का भी मैच दोस्तों यहीं यही हुआ था, ग्रुप बी का भी दोस्तों मैच यहीं पे हुआ था। तो सिंपल सा दोस्तों रीजन है, विकेट बहुत ज़्यादा स्लो हो चुका है, इसलिए दोस्तों यहाँ पे स्पिनर को भी हेल्प मिलेगा। तो दोस्तों ऐसा नहीं कि आपको स्पिनर को डायरेक्ट इग्नोर कर देना है अपनी टीम से, दो तीन अच्छी स्पिनर है जो दोस्तों आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, जिन्हें दोस्तों आपको टीम में डेफिनेटली यूज करना है, ठीक ना। बात कर ले दोस्तों एवरेज स्कोर का, तो दोस्तों एवरेज स्कोर डिपेंड करता है टॉस पे। यदि दोस्तों बेल्जियम की टीम, टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो दोस्तों एवरेज स्कोर आपका एक सौ दस से एबव भी हो सकता है। यदि दोस्तों फ्रांस की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो दोस्तों एवरेज स्कोर नाइन्टी और दोस्तों वन हंड्रेड टेन के बीच में रहेगा। ये चीज़ को दोस्तों ध्यान रखिएगा। और ऐसे भी मैं कोशिश करूंगा आपको टेलीग्राम पे ये चीज़ क्लियर कर देने का। आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लिए होंगे। यदि दोस्तों आप नए हो और फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों आप टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा, वहाँ से दोस्तों ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक ना। और जो भी मैं आपको फाइनल कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करूँ उसी के साथ दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और विन करना। और एक और चीज़ दोस्तों, अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों आप यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं इस मैच में हम लोग कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। स्टार्ट करते हैं दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में दोस्तों आपके पास तीन ऑप्शन है, एक तो दोस्तों जैक्सन, ए राजा और ओ मैखेल। तीनों ही दोस्तों बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है, सच बता रहा हूँ। देखो सबसे पहले जैक्सन के बारे में बात कर ले तो दोस्तों ये ओपनिंग करने आते हैं। इस साल इन्होंने नौ टी ट्वेंटी मैच खेला है, one hundred forty seven run score किए है। दोस्तों हार्ड हिटर बैट्समैन है और ओपनिंग करने आ रहे हैं, तो मेरे दोस्तों फर्स्ट प्रेफरेंस ये रहेंगे। फिर नीचे दोस्तों बात करें ए राजा का, तो ए राजा का भी काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है टी टेन में। इन्होंने छब्बीस मैच खेला है, छब्बीस मैच में दोस्तों इन्होंने five hundred seventy one run score किए और पच्चीस का दोस्तों इनका एवरेज रहा है। तो टी टेन में दोस्तों पच्चीस का एवरेज काफ़ी सॉलिड होता है। लेकिन इनका प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, इनका बैटिंग ऑर्डर। बैटिंग ऑर्डर दोस्तों हमेशा ही इनका नीचे रहता है। बाई चांस दोस्तों यदि इनका बैटिंग ऑर्डर आज के मैच में ऊपर हो जाए तो दोस्तों आज के आपके फर्स्ट प्रेफरेंस ए राजा होंगे, अदरवाइज दोस्तों आप जैक्सन को टीम में ट्राई कर लेना, ठीक ना। ओ मेल खेल को दोस्तों आप जीएल में सिर्फ और सिर्फ रिकमेंड करना, क्योंकि देखो थर्ड राउंड बैटिंग करने आते हैं, मुझे उतना बेहतर स्टैट्स नहीं लगा है। स्टिल हार्ड हिटर बैट्समैन दोस्तों ये भी है, ठीक ना। यदि दस गेंद में तीस रन मारना हो तो दोस्तों ये मार सकते हैं, ठीक है, कैपेबल है। मैंने इनका दोस्तों मैच देखा है, मुझे काफ़ी अच्छा बैट्समैन लगे हैं। आप इनका स्टैट्स देख लो तो अभी तक ग्यारह ही मैच खेले, टी टेन में बहुत ज़्यादा नहीं खेले, लेकिन ग्यारह मैच में दोस्तों इन्होंने तीन सौ अठारह रन स्कोर किए हैं। तो रिकॉर्ड बहुत ही बेहतरीन है, ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ कि इनको आपको ड्रॉप कर देना है। ग्रैंड लीग में, मिनी जीएल में दोस्तों आपके लिए बहुत ही अच्छे ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि देखो सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है, तो गेम चेंजर हो सकते हैं आपके लिए। अभी मैं जैक्सन को अपने टीम में रख रहा हूँ। बात कर ले दोस्तों बैटिंग सेक्शन से एस बट, इनको तो दोस्तों ड्रॉप करना ही नहीं है, आप स्मॉल लीग खेल रहे हो, ग्रैंड लीग खेल रहे हो, सभी में आपको टीम में रखना है। प्लस पॉइंट क्या है, ये ओपनिंग करने आते हैं और साथ ही साथ दोस्तों बहुत पुराने टी टेन के खेले रहे हैं। अभी तक चौवालीस में दोस्तों ये टी टेन में खेल चुके हैं और साथ ही साथ देखो तो one thousand two hundred ninety eight run score कर चुके हैं। और बॉलिंग भी दोस्तों ये करते हैं, लेकिन देखो पार्ट टाइम बॉलर है, ऐसा नहीं कि आपको रेगुलर इंटरवल पे विकेट प्रोवाइड करेंगे, बॉलिंग बहुत ही कम करते हैं। मेनली दोस्तों ये बैटिंग से आपको बहुत ज़्यादा पॉइंट देंगे और कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, क्योंकि ये दोस्तों ये ओपनिंग करने आते हैं, ठीक ना। नीचे से एस झकेल, ये भी दोस्तों काफ़ी अच्छे खिलाड़ी है, आप इन्हें भी टीम में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि देखो ये बॉलिंग बैटिंग दोनों करेंगे। आप इनका रिकॉर्ड देखो तो अभी तक तैंतीस मैच इन्होंने खेला है, तैंतीस मैच में पाँच सौ एक रन आपको बैटिंग से प्रोवाइड किए हैं और साथ ही साथ दोस्तों तैंतीस मैच में इन्होंने बारह विकेट लिया और कंप्लीट दोस्तों इन्होंने सत्ताईस ओवर बॉलिंग की है। तो बॉलिंग देख लो तो काफ़ी अच्छा बॉलिंग कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि कंप्लीट दो ओवर सभी मैच में बॉलिंग कर रहे हैं, लेकिन इनके साथ प्लस पॉइंट क्या है ना दोस्तों, ये जब भी बॉलिंग करने आएंगे ये दोस्तों डेथ में बॉलिंग करते हैं और दोस्तों फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आते हैं, तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे दोस्तों, मैं ड्रॉप नहीं कर रहा हूँ। नीचे से आप ओ रहमानी को ड्रॉप कर सकते हो, मुझे खास ऑप्शन नहीं लगते और स्टैट्स भी उतना खास नहीं है। बत्तीस मैच अभी तक दोस्तों इन्होंने टी टेन में जरूर खेला है, लेकिन मात्र इन्होंने तीन सौ इकसठ रन स्कोर किए, तो that's why दोस्तों मैं इन्हें ड्रॉप कर रहा हूँ। नीचे से दोस्तों थोड़ा सा आप डिफरेंट जाना चाहते हो तो दोस्तों मैं एक आपको रिकमेंड करूंगा कि आप दोस्तों इधर से संतारकुरन को जरूर ड्रॉप कर देना। देखो मुझे उतना इंपॉर्टेंट खिलाड़ी ये नहीं लगता है, स्टिल देखो ये सिर्फ और सिर्फ ओपनिंग करने आता है, इसलिए मुझे जहाँ तक लग रहा है कि जनता ने इन्हें टीम में रखा है। अदरवाइज आप स्टैट्स देखो तो पाँच मैच इन्होंने खेला है इस साल टी ट्वेंटी में और मात्र सेवेंटी थ्री रन स्कोर किया है, तो स्टैट्स तो बहुत ज़्यादा खराब है।
ओपनिंग करने आते हैं तो आप टीम में कंसीडर करना चाहते हो कर सकते हो। मैं दोस्तों रिकमेंड करूंगा आप सिर्फ और सिर्फ इन्हें जीएल में करना। स्मॉल लीग में दोस्तों इनसे बेटर पिक आप नीचे से एम मुजीब को रख लेना है, बहुत ही अच्छे बॉलर है, ओपनिंग करने आएंगे ये कंफर्म रखिएगा। अभी तक 27 मैच इन्होंने खेला है टी टेन में, 27 मैच में दोस्तों इन्होंने 404 रन स्कोर किए। और साथ ही साथ दोस्तों बता दूं ये बॉलिंग भी कभी कभी कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा बॉलिंग नहीं करते हैं। देखो इस साल इन्होंने जो मैच खेला है टी टेन में उनमें सभी मैच में इन्होंने बॉलिंग किया, लेकिन लास्ट ईयर का आप देख लो तो उसमें दोस्तों इन्होंने बॉलिंग नहीं किया था। तो that's why दोस्तों मुजीब सिलेक्शन परसेंटेज कम है, लेकिन आपके लिए स्मॉल लीग में दोस्तों बहुत ही अच्छे ऑप्शन रहेंगे। मैं दोस्तों रिकमेंड करूंगा कि आप दोस्तों इन्हें टीम में ट्राई कर लेना, ठीक ना। कर ले दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से तो फर्स्ट पिक दोस्तों ए राजा बहुत ही अच्छे ऑप्शन है दोस्तों, टीम में जरूर आप कंसीडर कर सकते हो। इन्होंने अभी तक 24 मैच खेला है टी टेन में, 24 मैच में दोस्तों इन्होंने आपको 20 विकेट प्रोवाइड किया और साथ ही साथ कंप्लीट 33 ओवर बॉलिंग की है। और मेनली दोस्तों ये एक ओवर पावर प्ले में बॉलिंग करते हैं और दोस्तों एक ओवर ये डेथ में बॉलिंग करते हैं। तो विकेट टेकर बॉलर है दोस्तों, टीम में जरूर कंसीडर करना। ग्रैंड लीग में दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, स्मॉल लीग में नहीं, सिर्फ और सिर्फ दोस्तों ग्रैंड लीग में। नीचे से दोस्तों अहमदी को दोस्तों आप स्मॉल लीग में भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। रीजन क्या है दोस्तों, ये बॉलिंग बैटिंग दोनों करते हैं, दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करते हैं और दोस्तों बैटिंग करने भी आपको ये टॉप फोर में दिख जाएंगे। अभी तक आप इनका स्टैट्स देख लो टी टेन में तो अठारह मैच इन्होंने खेला है, बैटिंग से दोस्तों इन्होंने टू नाइन्टी सेवन रन स्कोर किया है और साथ ही साथ बॉलिंग से इन्होंने ट्वेंटी विकेट आपको प्रोवाइड किए मात्र अठारह मैच में और कंप्लीट दोस्तों इन्होंने तीस ओवर बॉलिंग किया है। तो आप देख सकते हो विकेट टेकर बॉलर है दोस्तों, अठारह मैच में इन्होंने आपको विकेट ट्वेंटी विकेट प्रोवाइड किया है। तो टीम में तो दोस्तों जरूर रखना और स्मॉल लीग में भी दोस्तों आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। नीचे से दोस्तों एक साइफर्ट एवरेज पिक रहेंगे, मैं दोस्तों अभी टीम में नहीं रख रहा हूं, लेकिन दोस्तों यदि बेल्जियम की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो दोस्तों आप टीम में रख सकते हो। रिकॉर्ड देख लो तो सत्रह मैच इन्होंने खेला अभी तक टी टेन में, सोलह विकेट आपको प्रोवाइड किया और सत्रह मैच में दोस्तों कंप्लीट इन्होंने तीस ओवर बॉलिंग किया है। तो रिकॉर्ड देखो तो बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा शानदार है। तो यदि दोस्तों फर्स्ट बॉलिंग करती है बेल्जियम की टीम तो तब दोस्तों मैं अपनी टीम में रखूंगा, अदरवाइज दोस्तों अभी के लिए तो मैं इन्हें ड्रॉप कर रहा हूँ। और नीचे से दोस्तों मैं फ्रांस के एन अमित को अपने टीम में रखना चाहूँगा। एन अमित का दोस्तों इस साल परफॉर्मेंस काफ़ी सही रहा है। सेकेंड राउंड दोस्तों ये बैटिंग करने आते हैं और इनका इस साल का आप टी ट्वेंटी का स्टैट्स देख लो तो नौ मैच इन्होंने खेला है, एक सौ पंद्रह रन स्कोर किए और साथ ही साथ दोस्तों इन्होंने नौ मैच में आपको बारह विकेट प्रोवाइड किए। तो सबसे बड़ा दोस्तों रीजन यही है इन्हें टीम में रखने का, ठीक ना। और आप भी दोस्तों जरूर रखना, सिलेक्शन परसेंटेज भी काफ़ी अच्छा है। दोस्तों ग्रैंड लीग में नीचे से आप ये जेड अहमद को अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, मात्र छः परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन जैसा मैंने बताया दोस्तों ये पिच स्पिन को हेल्प करती है। तो दोस्तों एक स्पिनर आप फ्रांस के भी रख सकते हो, जे अहमद का अच्छे ऑप्शन है। देखो बहुत ज़्यादा बेहतरीन रिकॉर्ड नहीं है, इस साल इन्होंने दोस्तों टी ट्वेंटी में पाँच मैच खेले, पाँच मैच में सात विकेट आपको प्रोवाइड किए। तो यही रीजन है दोस्तों, आप मैं इन्हें बोल रहा हूँ कि आप टीम में कंसीडर कर सकते हो।
स्मॉल लीग में नहीं करना, ग्रैंड लीग में आप कर लेना, ठीक ना। बात कर ले दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से डब्लू राजा, यार इनका नाम आपको बॉलिंग सेक्शन में क्यों दिख रहा है, मैं तो यही कंफ्यूज हूँ। ये दोस्तों बहुत ही बेहतरीन ऑलराउंडर है बेल्जियम के लिए, लेकिन इनका नाम आपको बॉलिंग सेक्शन में दिख रहा है, लेकिन कोई नहीं, टीम में जरूर ट्राई करना। स्टैट्स देख लो, तभी तक अड़तीस मैच इन्होंने खेला है और साथ ही साथ अड़तीस मैच में थ्री फिफ्टी टू रन स्कोर किए हैं और बॉलिंग से दोस्तों इन्होंने कमाल का बॉलिंग किया, अड़तीस मैच में तैंतीस विकेट अभी तक ले चुके हैं। और एक और चीज़ बता दूं, ये दोस्तों मेनली आपको फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आते हैं, यही चीज़ मैं बोल रहा था दोस्तों। तो कैप्टन वाइस कैप्टन के भी बहुत ही शानदार ऑप्शन है और इस साल दोस्तों काफ़ी अच्छे फॉर्म में भी दिख रहा है, तो टीम से तो ड्रॉप मत करना, ठीक ना। एम इकरामी को दोस्तों आप टीम से ड्रॉप कर सकते हो, मुझे दोस्तों उतने खास ऑप्शन नहीं लगते। उन्नीस मैच अभी तक खेले टी टेन में और मात्र ग्यारह विकेट आपको प्रोवाइड किया है। ग्रैंड लीग में दोस्तों कंसीडर कर लेना, रीजन क्या है दोस्तों, स्पिन बॉलिंग कराते हैं। स्मॉल लीग में दोस्तों इनसे बेटर मैं आपको नीचे भी बताऊंगा। नीचे से दोस्तों यार आई जबरा खेल, इनका 90% करीब सिलेक्शन है, लेकिन आप इनका स्टैट्स देखो बहुत ज़्यादा ख़राब है। इन्होंने इस साल सात टी ट्वेंटी मैच खेला है और सात टी ट्वेंटी मैच में मात्र इन्होंने दोस्तों चार विकेट आपको प्रोवाइड किए है और मात्र ग्यारह ओवर बॉलिंग भी की है, क्योंकि देखो टी ट्वेंटी में सॉरी टी ट्वेंटी में एक मैच में चार ओवर का बॉलिंग होता है, तो यदि आप वैसे देखो तो इसको अट्ठाईस ओवर बॉलिंग करना चाहिए था, लेकिन मात्र इन्होंने ग्यारह ओवर बॉलिंग किया है। तो दोस्तों रीज़न यही है ड्रॉप करने का, मैं दोस्तों टीम में नहीं रख रहा हूँ, सिलेक्शन परसेंटेज जरूर हाई है, लेकिन मैं ड्रॉप करके चल रहा हूँ। ग्रैंड लीग में आप कंसीडर कर लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक ना। नीचे से एस शाह के बारे में एक चीज़ बता दूं, देखो ये खेलने का चांस कम है, यदि खेलते तो आप टीम में ट्राई कर सकते हो, बॉलिंग बैटिंग दोनों करते हैं। आठ मैच इन्होंने खेला अभी तक टी टेन में, एक सौ उनतीस रन स्कोर किया और साथ ही साथ दोस्तों नौ विकेट आपको प्रोवाइड कर चुके हैं। टी टेन का दोस्तों मैं स्टैट्स बता रहा हूँ, तो काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, खेलेंगे तो टीम में आप जरूर ट्राई करना, ठीक ना। नीचे से आर मंगल, दोस्तों देखो आर मंगल का 77% सिलेक्शन है, लेकिन दोस्तों मैं टीम से ड्रॉप कर रहा हूँ। रीजन क्या है दोस्तों, उनका इनका स्टैट्स बहुत बेहतर नहीं है। इस साल इन्होंने पाँच मैच खेला है, पाँच मैच में दोस्तों इन्होंने मात्र आपको तीन विकेट प्रोवाइड किए। ये दोस्तों मैं आपको टी ट्वेंटी का इनका स्टैट्स बता रहा हूँ, क्योंकि टी टेन तो इन्होंने कभी खेला ही नहीं है। तो रिकॉर्ड देखो तो उतना बेहतर नहीं है, मैं दोस्तों ड्रॉप कर रहा हूँ। और मुझे जहाँ तक लगता है मैं भी जनता कन्फ्यूज भी होंगे, क्योंकि देखो यहाँ पे आपको एक आर मंगल दिख रहे हैं और नीचे भी दोस्तों आपको एक आर मंगल दिखेंगे, और ये आर मंगल को दोस्तों आपको टीम में जरूर ट्राई करना है, क्योंकि ये दोस्तों विकेट टेकर बॉलर है, डेथ में बॉलिंग करते हैं। ऊपर वाले दोस्तों आर मंगल को आप ड्रॉप करके चलना, ठीक ना। आप इनका नाम देख लो एक बार, यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। देख लो दोस्तों इनका नाम है रोलार मंगल, इन्हें दोस्तों आपको ड्रॉप करना है। और नीचे से दोस्तों ये जो मंगल आपको देखेंगे रहमतुल्लाह मंगल, इन्हें दोस्तों आपको टीम में जरूर कंसीडर करना है, ठीक ना। आप इनका स्टैट्स मैं अभी बता देता हूँ। इन्होंने दोस्तों अभी तक टी ट्वेंटी में इस साल बहुत ज़्यादा मैच नहीं खेला है, लेकिन दोस्तों नौ मैच इन्होंने खेला है, नौ मैच में ग्यारह विकेट आपको प्रोवाइड कर चुके हैं। That's why दोस्तों मैं इन्हें टीम में रख रहा हूँ, आपके लिए दोस्तों ट्रम्प कार्ड प्लेयर बनेंगे। मात्र पाँच परसेंट जनता ने इन्हें टीम में रखा है, ठीक ना। ऊपर से दोस्तों फ्रांस के आप ए दाऊद को भी ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छे स्पिन बॉलर है। आप इनका स्टैट्स देखो तो अभी तक नौ मैच खेले इस साल दोस्तों, नौ मैच में सात विकेट आपको प्रोवाइड किया। और दोस्तों जानते हो टीम में रखने का सबसे बड़ा रीजन क्या है दोस्तों, ये नौ मैच में तैंतीस ओवर बॉलिंग करा चुके हैं। That means देखो तो नौ मैच में छत्तीस ओवर इनको कंप्लीट बॉलिंग कराना चाहिए था, उसमें दोस्तों ये तैंतीस ओवर बॉलिंग कर चुके हैं। तो बहुत ही अच्छे ऑप्शन है। यदि टी ट्वेंटी में दोस्तों ये चार ओवर बॉलिंग कर रहे हैं तो टी टेन में तो जरूर दो ओवर बॉलिंग करेंगे, तो टीम में जरूर कंसिडर करना। और एक दोस्तों मैं आपको सबसे बड़ा पिक बताता हूँ, आर फेज। मात्र छः परसेंट जनता ने इन्हें टीम में रखा है, लेकिन यार ये कमाल का बैट्समैन है और साथ ही साथ कमाल का बॉलर है। अभी तक ग्यारह मैच इन्होंने खेला है टी टेन में, ग्यारह मैच में दोस्तों इन्होंने एक सौ आठ रन स्कोर किए हैं और साथ ही साथ दोस्तों ग्यारह मैच में इन्होंने उन्नीस विकेट आपको प्रोवाइड किए हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के बहुत ही शानदार पिक है। रीजन क्या है दोस्तों, ये फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आएंगे, नहीं तो दोस्तों ये सेकेंड राउंड बैटिंग करने आएंगे। ये चीज़ फिक्स रखिएगा, ठीक ना। तो टीम में तो दोस्तों आपको जरूर रखना है और कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इन्हें बना सकते हो। बात कर ले दोस्तों आज के मैच में हम लोग का कैप्टन वाइस कैप्टन कौन होंगे स्मॉल लीग के लिए, ग्रैंड लीग में दोस्तों हम लोग किसे ट्राई कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों ऊपर से। दोस्तों जैक्सन को सिर्फ और सिर्फ दोस्तों आप टीम में रखना, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए दोस्तों मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, ग्रैंड लीग में करना हो तो कर सकते हो। एम मुजीब को दोस्तों जीएल में आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, स्मॉल लीग में उतने खास ऑप्शन नहीं रहेंगे। नीचे से एस झकेल को दोस्तों आप स्मॉल लीग में बीसी कर सकते हो, ग्रैंड लीग में आप कैप्टन भी कर सकते हो। एस बट को दोस्तों आप स्मॉल लीग में भी कैप्टन कर सकते हो, ग्रैंड लीग में भी आप कैप्टन कर सकते हो। ओपनिंग करने आते हैं और स्टैट्स जैसा मैंने बताया बहुत ही शानदार है। नीचे से ए राजा को देखो जनता ने फोर्टी परसेंट जनता ने इन्हें कैप्टन किया है, लेकिन देखो मैं इन्हें स्मॉल लीग में तो कैप्टन नहीं करने वाला हूँ। ग्रैंड लीग में दोस्तों डेफिनेटली आप इन्हें कैप्टन कर सकते हो, स्मॉल लीग में मैं नहीं करूंगा क्योंकि ये बैटिंग से आपको पॉइंट नहीं देंगे, सिर्फ और सिर्फ दोस्तों ये आपको विकेट प्रोवाइड करेंगे। विकेट डेफिनेटली आपको प्रोवाइड करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको एक मैच में चार विकेट प्रोवाइड कर देंगे, तो ठीक ना। तो that's why दोस्तों मैं स्मॉल लीग में ट्राई नहीं कर रहा हूँ। सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज़्यादा है, आपको करना हो दोस्तों तो कर सकते हो। मैं दोस्तों रिकमेंड करूँगा आप जीएल में कर लेना। नीचे से आप अहमदी को कर, ट्राई कर लो ना स्मॉल लीग में, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करते हैं और साथ ही साथ बैटिंग से भी आपको स्कोर प्रोवाइड कर सकते हैं। तो इन्हें दोस्तों आप स्मॉल लीग में वीसी कर सकते हो, ग्रैंड लीग में कैप्टन कर सकते हो। नीचे से एन अहमद, दोस्तों किसी भी फ्रांस प्लेयर को आप ट्राई करना चाहते हो कैप्टन वाइस कैप्टन, तो दोस्तों आप एन अहमद को जरूर ट्राई कर सकते हो, बहुत ही सुपर खिलाड़ी है, ठीक ना। नीचे से बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो देखो बॉलिंग सेक्शन से दो पिक तो बहुत ही सुपर रहने वाले हैं, आर फेच और डब्ल्यू राजा, जिन्हें दोस्तों मैं कैप्टन और वाइस वाइस कैप्टन कर रहा हूँ। देखो मात्र जीरो पॉइंट आठ परसेंट जनता ने इन्हें कैप्टन किया है, लेकिन दोस्तों मेरे कैप्टन होने वाले हैं। रीजन क्या है दोस्तों, जैसा मैंने बताया कंप्लीट दोस्तों ये बंदा दो ओवर बॉलिंग करता है और विकेट टेकर बॉलर है। कभी भी दोस्तों एक मैच में ये आपको तीन विकेट चार विकेट प्रोवाइड कर सकता है, तो that's why मैं अपने टीम में रख रहा हूँ और बैटिंग से भी पॉइंट देता है। और वहीं बात करें दोस्तों डब्ल्यू राजा, तो ये भी दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करते हैं, डेथ में बॉलिंग करते हैं और फर्स्ट राउंड दोस्तों ये बैटिंग करने आते हैं, तो that's why मैं इन्हें कैप्टन और बीसी कर रहा हूँ। यदि दोस्तों आपको रिस्क नहीं लेना है तो जो मैंने दोस्तों ऊपर पिक बताया आप उनके साथ जा सकते हो। अभी के लिए दोस्तों ये मेरा फाइनल टीम है। टॉस के बाद दोस्तों इसमें कोई चेंजेज होगा तो मैं फिर से आपको फाइनल टीम अपडेट करके प्रोवाइड कर दूंगा। हो सकता है चेंज दोस्तों, क्योंकि देखो टूर्नामेंट का फर्स्ट मैच है, किसी के भी पास आपको परफेक्ट प्लेइंग इलेवन नहीं मिलेगा, तो टेंशन नहीं लीजिएगा। कोई भी चेंजेज होगा तो मेरा जो फाइनल और अपडेटेड टीम होगा वो दोस्तों मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा।
आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लिया होगा। यदि दोस्तों आप नए हो और फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों आप टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। वहाँ से दोस्तों आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा और जो भी मैं आपको फाइनल टीम प्रोवाइड करूँ उसी के साथ दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और विन करना। और दोस्तों साथ ही साथ अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों आप यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजाना, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहे। नेक्स्ट वीडियो दोस्तों आज के ही सेकेंड टी टेन मैच के रहने वाले हैं, तो मिस नहीं कीजिएगा, ठीक ना। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। Take care, bye bye.